दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक बेहतरीन से प्लान के, जैसा कि स्क्रीन पर देख रहे हैं, इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे। इस साइज़ की बात करें तो इस मॉडल का साइज़ है थर्टी क्रॉस फिफ्टी एट, मतलब कि तीस बाई अट्ठावन फीट या आप साठ फीट भी कंसीडर कर सकते हैं, दो फीट कम है। तो यही पूरा मॉडल मैंने आज यहाँ पर डिफाइन करने के लिए बनाया है। बहुत ही बेहतरीन सा प्लान है। ये देखिए, मैंने चारों तरफ विंडो दे रखी हैं। अगर आपका क्लोज्ड घर है तो आप इन विंडो को हटा सकते हैं, नहीं तो आप चारों तरफ यहाँ पर विंडो दे सकते हैं। पीछे की बात करें तो पीछे को मैंने एक बालकनी टाइप की छोड़ रखी है, जिससे प्रॉपर वेंटिलेशन होगा घर का। और अभी पूरा मैं डिस्क्राइब करूँगा, अभी सिर्फ मैं आपको राउंड व्यू दिखा रहा हूँ इसका कि कैसा ये मकान दिखने वाला है। तो ये देखिए, फ्रंट एलिवेशन आपका ये है जो कि मैंने डिज़ाइन किया है, एक बेहतरीन सा, एक मॉडर्न और बेहतरीन सा डिज़ाइन आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। तो ये देखिएगा, पूरा तीस बाई अट्ठावन फीट का ओवरऑल ये मॉडल है। अगर इसके टॉप व्यू की बात करें तो टॉप से आप ऐसा ऐसे देख पाएंगे। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। उससे पहले अगर आपने अभी तक small house plan को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर दबा दें, क्योंकि small house plan पर आपको लगातार न्यू मॉडल, नए नए डिज़ाइन मिलते रहते हैं। जो आप जब भी घर बनवाएंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि ऐसा भी घर बन सकता है। आप या तो हमसे कंसल्ट भी कर सकते हैं, लेकिन वो हमारी पेड सर्विस है। अगर आप कोई भी घर बनवाना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वो एक पेड सर्विस है, इसका विशेष ध्यान रखें। हमारा नंबर डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप वहाँ पर कांटेक्ट करिएगा। मैं अपनी आपको फ़ीस बता दूंगा और आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट पहले देना होता है, फिफ्टी बाद में। ध्यान यह रखना है, जब मुझसे आपकी बात हो जाए तभी आपको पेमेंट करना है, अन्य किसी को पेमेंट बिल्कुल नहीं करना है। तो चलो आज का जो टॉपिक है, आज का जो मॉडल उसे डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले मैं इसे जूम करके दिखाना चाहता हूँ। तो ये देखिएगा, जूम करने पर आपको ऐसा इसका व्यू दिखेगा, ऐसा इसका रियलिस्टिक व्यू देखने वाला है। ये देखिएगा, प्रॉपर तरीके से आपको चीज़ें दिख रही हैं जूम करने पर। सारा डिज़ाइन आपको प्रॉपर तरीके से दिखेगा जैसे इस मॉडल को जूम किया जाता है। तो ये देखिएगा, चारों तरफ का विंडो वगैरह मैंने आपको दिखा दिया। अब बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर है, जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। फर्स्ट फ्लोर ये स्टेयर्स है जहाँ से आप ऊपर जाएंगे। तो स्टेयर से ऊपर जाते ही आपको एक मिल जाता है पोर्च, या जिसे बोल सकते हैं बारंदा। मैं टॉप व्यू दिखाता हूँ जिससे आपको और समझ में आए। आप स्टेयर से ऊपर चढ़े, ये आपका पोर्च डिजाइन, इसमें मैंने सोफा वगैरह डाल रखा है। आगे ये देखिएगा, जो जाल सा आप देख रहे हैं, नहीं बालकनी है। हाँ, जो गेस्ट रूम है उसके सामने मैंने बालकनी दी है। इसमें आप ग्रीन एरिया कुछ भी प्लांट वगैरह कुछ भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इस बालकनी को जाल से चारों तरफ से ढक दिया, उसके ऊपर एक छत भी बना दिया। ये बालकनी आपके घर को और एक नया लुक दे देती है।
तो आप जैसे बारंदे में जाते हैं तो ये देखिएगा, ये जो फ्रंट का गेस्ट रूम मैंने डिफाइन किया है, इसको मैंने अलग टेक्सचर भी दिया है। अब आप इस मेन डोर से जाएंगे अंदर, ये जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, और ये आपके एक विंडो वेंटिलेशन। ये दोस्तों डिजाइनिंग के पर्पज़ से चीज़ें मैंने क्रिएट कर रखी हैं। ये आप वुडन टेक्सचर देख रहे होंगे, पट्टियाँ टाइप की, ये डिजाइनिंग के पर्पज़ से हैं। और इसके बाद आप मेन डोर से जैसे एंट्री करते तो आप आ जाते हैं एक डाइनिंग हॉल में। एक बड़ा सा डाइनिंग हॉल आपको देखने को मिलता है। इस डाइनिंग हॉल में एक फ्रंट से विंडो दिया और एक साइड से विंडो मैंने दिया है, जैसे प्रॉपर वेंटिलेशन हो सके। अब इस डाइनिंग हॉल से जो आपका गेस्ट रूम था, ये बालकनी वाला, इसमें एक्सेस आप कर सकते हैं, ये आप इसे एक्सेस कर सकते हैं। और ये आपका यहाँ पर भी दो विंडो लगी है, देखिएगा, जिससे वेंटिलेशन हो सके। और जब डाइनिंग हॉल से आप इस बेडरूम में आएंगे तो आपको बालकनी एक्सेस करने के लिए मैंने ये डोर दिया है। ये देखिए बाहर से आप देख रहे हैं कि बालकनी एक्सेस करने के लिए। अब जैसे आप आगे बढ़ते हो, दिए आपको एक बड़ा सा लेट एंड बाथ मिल जाता है कंबाइंड। ये देखिएगा, इस डाइनिंग हॉल से आप एक्सेस कर पाएंगे बड़ा सा लेट एंड बाथ। अब इसका ये डोर है जिससे आप जाते हैं अंदर तो आपका बड़ा सा आंगन मिलता है। और ये बहुत ही काफ़ी बड़ा है क्योंकि टोटल तीस फीट एरिया है, उसमें मैंने ये लगभग आठ फीट सिर्फ निकाला है किचन के लिए। बाद बाकी पूरा एरिया ये आपका कवर्ड है, जिसमें आपकी स्टेयर्स जो कि राउंड शेप में स्टेयर्स हैं, और बाद बाकी आपका पूरा हॉल टाइप का छूटा रहेगा। इसके बाद ये आपका किचन है, जैसे कि मैंने बताया ये आपका किचन एरिया है। इसको वेंटिलेट करने के लिए मैंने बाहर से विंडो दे रखा है। अगर आपका साइड में जगह नहीं है तो आप इस विंडो को अंदर शिफ्ट कर सकते हैं। वहीं बात करें आगे तो ये दोनों आप बेडरूम्स आपको देखने को मिलते हैं। ये देखिए दो बेडरूम पीछे से दोनों तरफ से विंडो यहाँ प्रॉपर दिया। आप यहाँ भी विंडो दे सकते हैं, हालांकि मैंने दिया नहीं, बहुत सारे विंडो हो जाते हैं क्योंकि यहाँ पर भी विंडो है। अब इसके पीछे की बात करें तो ये लगभग मैंने साढ़े छः से सात फीट जगह पीछे छोड़ी थी। इसमें ये देखिएगा पीछे जब आते हैं तो ये एक बालकनी टाइप की, और ये आपका लेट एंड बाथ एक और मैंने सबसे पीछे दिया है इस कॉर्नर पर, और ये आपकी बालकनी टाइप की है। इससे क्या होगा, आपका जो धूप है, आपका हवा वगैरह पूरे घर में जाती रहेगी इस कॉर्नर से, क्योंकि यहाँ से डोर इस बालकनी को आप एक्सेस कर सकते हैं इस डोर से। तो पीछे से भी ये दोनों बेडरूम वेंटिलेट होते रहेंगे। एक लेट एंड बाथ भी आपका बन गया, और बाद बाकी आपको चार बेडरूम्स और मिल जाते हैं। बड़ा सा डाइनिंग हॉल भी मिलता है एक, और किचन, दो लेट एंड बाथ मिलते हैं आपको, स्टेयर्स मिलती है आगे, पोर्च या बारंदे से बोल सकते हो, और बालकनी को भी मिलता है। तो ये देखिएगा, मैं जूम करके दिखाता हूँ और इसका आप रियलिस्टिक व्यू देख लें प्रॉपर तरीके से कैसा बना हुआ है सारी चीज़ें। तो ये देखिएगा टॉप व्यू ही अगर मैं दिखाऊं आपको तो ये आपका बेहतरीन सा मॉडल बनकर रेडी होता है। थर्टी क्रॉस फिफ्टी एट या सिक्सटी कंसीडर कर सकते हैं आप। तो ये पूरा मॉडल बनकर रेडी होता है ग्राउंड फ्लोर। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर। तो ये इसका दोस्तों फर्स्ट फ्लोर, चारों तरफ साढ़े तीन फीट का बाउंड्री वॉल, आगे ये ग्रिल का इस्तेमाल किया मैंने, देखिएगा ग्रिल जो आपकी बनी हुई है। उसके बाद ये जो स्टेयर्स थी उसको ढकने के लिए गुमटी और अब ये डोर। तो ये पूरा तीस बाई साठ फीट में मॉडल बना हुआ है। आपको कैसा लगा हमें अपना ओपिनियन ज़रूर दें और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें, हमें मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें ऐसे वीडियो पाने के लिए। Thanks for watching.